कृत्रिम न्यूरल नेटवर्क शब्द से स्पष्ट हैं कि ये मस्तिष्क की अंतर्निहित विन्यास की कृत्रिम अमल हैं, जिसे हम मस्तिष्क के न्यूरलनेटवर्क के नाम से जानते हैं। तो विचार यह है कि जिस तरह पंछियों ने विमानों के डिजाइन को प्रेरित किया, न्यूरलनेटवर्क कृत्रिम बुद्धिमत्ता प्रणालियों को आकार देने में मदद कर सकते हैं। कृत्रिम न्यूरल नेटवर्क ANNs Machine Learning के एक उपसमूह हैं और डीप लर्निंग के कोर में हैं। वे इंटरनेट पर बिलियनों छवियों की वर्गीकरण, भाषण पहचान उपकरणों की संचालन, अपने पूर्विक रुचियों के आधार पर लाखों उपयोगकर्ताओं के फीड में वीडियो, पोस्ट, ट्रेंड पर सुझाव देने या चेस या गो जैसे पारंपरिक दिमाग और रणनीति से संबंधित खेलों में कुछ एशियाई विश्व चैंपियनों के साथ खेलने और प्रतिस्पर्धा करने जैसे अत्यंत जटिल Machine Learning कार्यों के पीछे होते हैं। विकिपीडिया के अनुसार कृत्रिम तंत्रिका नेटवर्क, जिसे आमतौर न्यूरलनेटवर्क भी कहा जाता है, एक गणितीय मॉडल है। यह मॉडल जैविक तंत्रिका नेटवर्क की संरचना एवं कार्यविधि का अनुसरण करता है। अधिकतर मामलों में कृत्रिम तंत्रिका नेटवर्क अपना स्वरूप विभिन्न सूचनाओं को विश्लेषित कर निरंतर परिवर्तित करता रहता है। तंत्रिका नेटवर्क अरैखिक सांख्यिकीय सूचना modelling, nonlinear statistical data modelling का एक उपकरण है। इस मॉडल का उपयोग कर जटिल डेटा का विश्लेषण किया जा सकता है। अब सवाल यह है कि वे कैसे काम करते हैं। कृत्रिम न्यूरल नेटवर्क एक सीखने वाले एल्गोरिथम का उपयोग करते हैं जो नए इनपुट प्राप्त करते हुए स्वतः समायोजन करने या सीखने के लिए सक्षम होते हैं। इससे यह एक असंतुलित सांख्यिक डेटा मॉडलिंग के लिए एक बहुत ही प्रभावी उपकरण बनाता है। कृत्रिम न्यूरल नेटवर्क एक दूसरे से जुड़े नोडों से बने हुए होते हैं, जिन्हें न्यूरॉन या कृत्रिम न्यूरॉन कहा जाता है, जो जानकारी को प्रसंस्करण करते हैं और एक दूसरे के साथ संचार करते हैं। यह कनेक्शंस की एक श्रृंखला के माध्यम से होता है, जिसे सिनैप्स कहा जाता है। प्रत्येक कनेक्शन बायोलॉजिकल ब्रेन में सिनैप्स की तरह अन्य न्यूरॉनों को सिग्नल भेज सकता है।
पहले एक कृत्रिम न्यूरॉन सिग्नल प्राप्त करता है, फिर उसे प्रोसेस करता है और फिर वो उससे जुड़े न्यूरॉनों को सिग्नल देता है। एक कनेक्शन पर सिग्नल एक वास्तविक संख्या होती है और प्रत्येक न्यूरॉन का आउटपुट इसके इनपुटों के योग की कुछ नॉन लीनियर फंक्शन द्वारा गणना करके आता है। कनेक्शंस को एज कहा जाता है। न्यूरॉन और एज पर आमतौर पर एक वेट असाइन होता है जो सीखने के दौरान समायोजित होता है। हालांकि कृत्रिम न्यूरल नेटवर्क हाल के वर्षों में लोकप्रिय हुए हैं, लेकिन हम उनके मूलों का पता विश्व युद्ध के काल में लगा सकते हैं। कृत्रिम न्यूरल नेटवर्क पहली बार 1943 में न्यूरोफिजियोलॉजिस्ट वारेन मैककुलोच और गणितज्ञ वाल्टर पिट्स द्वारा पेश किए गए थे। अपने शोध पत्र a logical calculus of ideas immanent in nervous activity में मैककुलोच और पिट्स ने अधिकांशतः तर्क प्रयोग करके बताया कि जानवरों के दिमाग में बायोलॉजिकल न्यूरॉन कैसे एक साथ काम करते हैं। यह पहला कृत्रिम न्यूरल नेटवर्क आर्किटेक्चर था। तब से बहुत से अन्य आर्किटेक्चर्स के आविष्कार हुए हैं। कृत्रिम न्यूरल नेटवर्क का भविष्य एक उज्ज्वल और नए संभावनाओं से भरा हुआ है। अब इंटरनेट और स्मार्ट टेक संबंधित उत्पादों का उपयोग बढ़ रहा है, जिससे न्यूरल नेटवर्क को ट्रेन करने के लिए बहुत सी डाटा उपलब्ध हैं। ट्रेनिंग एल्गोरिथम की गुणवत्ता में भी समय के साथ सुधार हुए हैं और इसके साथ ही संगणना और प्रोसेसिंग क्षमता में विशाल वृद्धि हुई है और फंडिंग और निवेशों की बहुतायत न्यूरल नेटवर्क क्षेत्र में इस मौजूदा रुझान को प्रमोट कर रही हैं। कृत्रिम न्यूरल नेटवर्क काम कैसे करता है, उसे समझने के लिए मानव दिमाग की अंतर्निहित ढंग से अवगत होना आवश्यक है। और यह वह विषय है जिस पर हम बाद के हिस्सों में विस्तार से चर्चा करेंगे।